हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel economics with me में। आज हम यूटिलिटी का पार्ट सेकंड लेकर आए हैं और यूटिलिटी के फर्स्ट लेक्चर को आप लोगों ने देखा और समझा। आज समझेंगे इसके सेकंड लेक्चर को और देखेंगे इसमें क्या-क्या है। तो फ्रेंड्स, आइए शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, सेकंड लेक्चर के अंतर्गत आज हम आपके लिए लेकर आए हैं समसीमांत उपयोगिता का नियम। तो दोस्तों देख लेते हैं कि इसमें क्या है। इस नियम का प्रतिपादन गोसेन ने ही किया था। जैसे कि फ्रेंड्स, मैं पहला नियम लेके आया था सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम, उसको गोसेन का प्रथम नियम कहा जाता है और सब सीमांत उपयोगिता नियम को गोसेन का दूसरा नियम कहा जाता है। इसे गोसेन का दूसरा नियम भी कहा जाता है। इसका उद्भव सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम से हुआ है। इस नियम के अनुसार बताया गया है कि एक समय में एक व्यक्ति की आय स्थिर या सीमित होती है, परंतु उसकी आवश्यकताएं असीमित होती हैं। कहने का मतलब ये है कि जो व्यक्ति की आय होती है वो लिमिटेड होती है और उसकी जो वांट्स होती हैं, इच्छाएं जो होती हैं वो असीमित होती हैं या अनलिमिटेड होती हैं। लेकिन फिर भी व्यक्ति अपनी सीमित आय से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने की कोशिश करता है और वह अपनी आय को विभिन्न सहयोगों को खरीदने में इस प्रकार व्यय करता है कि उसे प्रत्येक सहयोग से बराबर संतुष्टि तथा अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो। यदि किसी व्यक्ति के पास एक ऐसी वस्तु है जिसे वह बहुत से उपयोगों में लगा सकता है, तब वह उस वस्तु को उन उपयोगों में उसकी सीमांत उपयोगिता बराबर ही रहे इस प्रकार से लगाएगा, क्योंकि यदि इसकी सीमांत उपयोगिता किसी एक उपयोग में दूसरे उपयोग की अपेक्षा अधिक है तो इसका दूसरे उपयोग में से निकालकर पहले उपयोग में लाने से उसे लाभ होगा। इस प्रकार किसी वस्तु को उसके विभिन्न उपयोगों में वितरित करते समय उपभोक्ता संतुष्टि तभी प्राप्त कर सकता है जब विभिन्न उपयोगों में वस्तु की सीमांत उपयोगिता समान रहे। साथियों, कहने का मतलब ये है कि कोई दो उपभोग है, मान लो ए और बी। अगर व्यक्ति को ए उपभोग से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो रही है बी की अपेक्षा, तो व्यक्ति क्या करेगा, जो बी में उसने धन लगाया है या कोई चीज़ खरीदी है, किसी सहयोग को खरीदा है, तो वह बी से उस सहयोग को निकाल कर ए में ले आएगा, क्योंकि उसे क्या करना है, उसे अधिकतम संतुष्टि चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ सीमांत उपयोगिता को एम यू ई से दर्शाया गया है और ये एम, ये एक फॉर्मूला होता है M U E equals to M U A upon P A. यहाँ पर एम यू ई वस्तु ए पर मौद्रिक व्यय की सीमांत उपयोगिता है, एम यू ए वस्तु ए से प्राप्त सीमांत तुष्टि गुण है, पी ए वस्तु ए की कीमत है। फ्रेंड्स, इसकी कुछ सीमाएँ होती हैं, परिसीमाएँ होती हैं, वो देख लेते हैं। इसमें माना जाता है कि उपभोक्ता को अपने समक्ष विद्यमान वैकल्पिक चुनावों का पूर्ण ज्ञान होता है। फ्रेंड्स, यहाँ बताया गया है कि जो उपभोक्ता है उसे मार्केट का पूर्ण ज्ञान होता है, लेकिन क्या वास्तव में ऐसा होता है? वास्तव में ऐसा नहीं होता है। जब हम मार्केट जाते हैं तो क्या हमें सभी दुकान की जो प्राइस होते हैं या कोई चीज़ खरीद कर लाते हैं उनका पता होता है कि वहाँ किस भाव है, वहाँ किस भाव है? नहीं पता होता है। तो वास्तव में अधिकांश उपभोक्ताओं को उपयोगी विकल्पों का पता नहीं होता है जिन पर वे आय खर्च कर सकते हैं। इससे स्थानापन्न का कार्य कठिन हो जाता है और नियम का लागू, नियम लागू नहीं होता है। फ्रेंड, दूसरी मान्यता क्या है? इसमें यह मानता है कि सभी वस्तुएँ आय आदि पूर्ण रूप से विभाज्य हैं, परंतु ये अवास्तविक अवधारणा है क्योंकि कुछ वस्तुएँ जैसे पंखा, फ्रिज, कार इत्यादि वस्तुओं को छोटे खंडों में व्यक्त नहीं किया जा सकता है। फ्रेंड्स, इस नियम के उपयोग कहाँ कहाँ होते हैं? उपभोक्ता के व्यय का आधार है ये, उत्पादन के क्षेत्र में इसका उपयोग होता है, बचत तथा उपभोग का आधार है, विनिमय के क्षेत्र में इसका उपयोग होता है, कीमतों के निर्धारण में इसका उपयोग होता है, सार्वजनिक वित्त के क्षेत्र में इसका उपयोग होता है और वितरण में इसका उपयोग होता है। फ्रेंड्स, कीमत और उपयोगिता में एक संबंध पाया जाता है जिसे एडम स्मिथ ने हीरक जल विरोधाभास के नाम से प्रतिपादित किया है। क्लासिकल अर्थशास्त्री कीमत और उपयोगिता के बीच पाए जाने वाले घनिष्ठ संबंध से परिचित नहीं थे, बल्कि उनका निश्चयपूर्ण ये मानना था कि कीमत और उपयोगिता में कोई संबंध ही नहीं होता है। इस संदर्भ में एडम स्मिथ ने प्रसिद्ध हीरक जल विरोधाभास का प्रसिद्ध उदाहरण दिया था। उनके अनुसार जल की ऊँची उपयोगिता होती है पर उसकी कीमत शून्य होती है। इसके विपरीत हीरे की उपयोगिता तो कम होती है लेकिन उसकी कीमत बहुत ऊँची होती है। क्लासिकल अर्थशास्त्री इस विरोधाभास को स्पष्ट करने में असमर्थ रहे थे, परंतु मार्शल के सीमांत उपयोगिता के कारण इसे हम आसानी से हल कर सकते हैं। जल जीवन के लिए अति आवश्यक है जिससे उसकी कुल उपयोगिता अधिक होती है, परंतु प्रकृति में प्रचुर मात्रा में होने के कारण इसकी सीमांत उपयोगिता शून्य होती है। यही कारण है कि जल की कीमत भी नगण्य होती है। इसके विपरीत हीरे की कुल उपयोगिता बहुत कम होती है, लेकिन प्रकृति में कम मात्रा में उपलब्ध होने के कारण उसकी सीमांत उपयोगिता अधिक होती है, जिससे उसकी कीमत भी ऊँची होती है। इस प्रकार किसी वस्तु की कीमत का निर्धारण उसकी सीमांत उपयोगिता द्वारा होता है, कुल उपयोगिता द्वारा नहीं। तो फ्रेंड्स, आप ये समझ गए होंगे। आगे देख लेते हैं। आगे उदासीनता वक्र सिद्धांत है, जिसे हम द इंडिफरेंस कर्व भी बोलते हैं, द इंडिफरेंस कर्व थ्योरी, और इसे हम एक और नाम से जानते हैं, तटस्थता वक्र बोलते हैं। तो देख लेते हैं क्या है। उदासीनता वक्र एक ज्यामितीय विधि है। सर्वप्रथम एजवर्थ ने उदासीनता वक्र की तकनीक का प्रयोग किया था। उसके बाद क्रमशः फिशर, पैरेटो, जॉनसन ने भी उदासीनता वक्रों का प्रयोग किया। परंतु उदासीनता वक्रों का विस्तृत प्रयोग जे आर हिक्स और आर जी डी एलन ने किया था। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में हिक्स ने अपनी पुस्तक वैल्यू एंड कैपिटल में इसकी विस्तृत व्याख्या की और वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में दूसरी पुस्तक रिवीजन ऑफ डिमांड थ्योरी में इस सिद्धांत का प्रमुख संशोधन प्रस्तुत किया। उदासीनता वक्र सिद्धांत किन्हीं दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों के लिए उपभोक्ता को अपने अनुमान के अनुसार व्याख्या करता है। कहने का तात्पर्य ये है कि उपभोक्ता कोई ऐसी दो वस्तुओं के बीच तटस्थ होता है जिनकी जो है संतुष्टि समान होती है, मतलब जो उनसे उन्हें उपभोग करने का संतुष्टि मिलेगी वो समान होगी। उदासीनता वक्र विश्लेषण उपयोगिता के क्रमवाचक माप की विधि है। ये दो वस्तुओं के उन सभी विभिन्न संयोगों को व्यक्त करता है जो उपभोक्ता के को समान संतुष्टि देते हैं। इस प्रकार उपभोक्ता उदासीनता वक्र पर स्थित किसी भी बिंदु के प्रति उदासीन एवं तटस्थ होगा। यही कारण है कि उदासीनता वक्र विश्लेषण सम संतुष्टि वक्र के नाम से भी जाना जाता है। उदासीनता वक्र विश्लेषण क्रमवाचक उपयोगिता की धारणा पर आधारित है, इसलिए हम इसके अंतर्गत बल इसके अंतर्गत उपभोक्ता को प्राप्त विभिन्न वस्तुओं की संतुष्टि की तुलना करते हैं। इस प्रकार आईसी इंडिफरेंस कर्व की सहायता से हम इतना कह सकते हैं कि उपभोक्ता को एक संयोग से प्राप्त उपयोगिता दूसरे संयोग से प्राप्त उपयोगिता के समान है। फ्रेंड्स, यहाँ एक वक्र दिया गया है जिसे हम इंडिफरेंस कर्व बोलते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ जो आईसी है ये ए बी सी डी और ई से होकर गुजरता है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ जो ए बी और सी डी और ई पॉइंट जो हैं, इन सबकी जो सेटिस्फिकेशन पॉइंट है या जो सेटिस्फिकेशन है वो बराबर है, संतुष्टि इसकी बराबर है। तो देख लेते हैं, चित्र आईसी में उदासीनता वक्र है। ये उदासीनता वक्र A B C D E बिंदुओं का पथ है जो दो वस्तुओं के उन संयोगों को दिखाता है जिनके प्रति उपभोक्ता उदासीन है। इस प्रकार उदासीनता वक्र उन विभिन्न मात्राओं के जोड़ों को प्रदर्शित करता है, करने वाला बिंदुओं का पथ है जिनके बीच व्यक्ति उदासीन होता है। फ्रेंड्स, इस वक्र की उस मान्यता होती है। उपभोक्ता विवेकशील है, अर्थात मतलब उपभोक्ता को ये पता है कि किस वस्तु से, किस वस्तु को उपभोग करने से हमें संतुष्टि ज़्यादा मिलेगी और किस वस्तु को उपभोग करने से हमें संतुष्टि कम मिलेगी। अर्थात वह वस्तुओं को उन संयोग का क्रय कर, करता है जिससे उसे अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो। वस्तुओं की कीमतें निश्चित होती हैं। इस सिद्धांत पर क्या माना गया है कि जो वस्तुओं की कीमतें वो निश्चित होंगी, ना तो बढ़ेंगी और ना घटेंगी। रुचियाँ, आदतों और आय अपरिवर्तनीय है। कहने का मतलब है रुचियाँ, आदत और आय जो है वो चेंज नहीं होंगी, स्थिर रहेंगी। उपभोक्ता वस्तुओं और उनकी संतुष्टि की दृष्टि से क्रम देने में सक्षम है। कहने का मतलब ये है कि किस वस्तु से ज़्यादा उपभोग संतुष्टि मिलती है, किस वस्तु से कम संतुष्टि मिलती है, ये उपभोक्ता को पता रहता है। उपभोक्ता के पास बाज़ार में उपलब्ध वस्तुओं की कीमतों की पूरी सूचना है। कहने का मतलब यह है कि बाज़ार में जितनी भी वस्तुएँ हैं, जितनी ही वस्तुएँ विक्रय के लिए हैं, उन सब की प्राइस के बारे में उपभोक्ता को पता रहता है। ये हासमान सीमांत दर की मान्यता पर आधारित है। फ्रेंड्स, इस सिद्धांत की कुछ विशेषताएँ भी हैं। उदासीनता वक्र का ढलान बाएँ से दाएँ ऋणात्मक होता है। फ्रेंड्स, मैं एक बात बता दूँ कि जो विशेषताएँ हैं ये एग्जाम के पर्पज से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से हिट होता है। आपसे पूछ लेगा कि उदासीनता वक्र का ढलान किधर से किधर को होता है, तो उदासीनता वक्रों का जो ढलान होता है वो बाएँ से दाएँ ऋणात्मक होता है। उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर सदैव उन्नतोदर होता है। उदासीनता वक्र एक दूसरे को ना तो काट सकते हैं और ना ही काटते हैं और ना ही ये छूते हैं एक दूसरे को। नंबर चार, उदासीनता वक्र किसी भी अक्ष को स्पर्श नहीं कर सकते। फ्रेंड्स, उदासीनता वक्र जो होता है, जैसे ये है, ये, ये बाई अक्ष हो गया, ये बाई अक्ष हो गया, ये बाई अक्ष हो गया, ये एक्स अक्ष हो गया। तो जो इंडिफरेंस ये कर्व जो है ये कभी भी ना तो इस अक्ष को छुएगा और ना इस अक्ष को छुएगा, और ना ये कभी एक दूसरे को स्पर्श कर सकते हैं, ना ही कभी एक दूसरे को काट सकते हैं। तो अगली मान्यता देख लेते हैं कि उदासीनता वक्र किसी भी अक्ष को स्पर्श नहीं कर सकता है। नंबर पाँच देख लेते हैं, एक दाईं ओर स्थित उदासीनता वक्र बाईं ओर स्थित उदासीनता वक्र की अपेक्षा अधिक संतुष्टि प्रदान करता है। कहने का मतलब ये है कि एक अगर दाईं ओर स्थित, अगर कोई उदासीनता वक्र दाईं ओर को ज़्यादा स्थित है तो वो अधिक संतुष्टि प्राप्त, अधिक संतुष्टि देगा, और अगर कोई उदासीनता वक्र बाईं ओर स्थित है तो वह कम संतुष्टि देगा। ये वास्तव में चूड़ियों की बात ही होता है।
फ्रेंड्स, प्रतिस्थापन की सीमांत दर ये क्या होती है? प्रतिस्थापन का मतलब होता है एक तरह से स्थानापन्न करना, किसी एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु का उपभोग करना। प्रतिस्थापन की सीमांत दर समान अधिमान वाली एक्स और वाई वस्तुओं की इकाइयों की विनिमय की दर है। एक्स और वाई के लिए प्रतिस्थापन की सीमांत दर वस्तु वाई की वह मात्रा है जिसका एक्स की हर अतिरिक्त इकाई को प्राप्त करने के लिए त्याग किया जाएगा। फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि जहाँ एक्स की वाई के लिए प्रतिस्थापन की सीमांत दर ए डेल डेल सॉरी, अगर आप मान लो कोई एक्स और वाई वस्तु है आपके पास, मान लिया कि एक्स वस्तु आपको अधिक संतुष्टि देती है, वाई उससे कम देती है, तो आप एक्स को एक्स के स्थान पर, वो सॉरी वाई के स्थान पर एक्स का प्रयोग करेंगे और जो वाई वस्तु उसका त्याग कर देंगे। यही प्रतिस्थापन की सीमांत दर होती है और इसे एम आर एक्स से डिनोट किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं कमेंट्स और लाइक करके। और अगर आपकी कोई भी इस टॉपिक के लिए क्वेरी है तो आप कमेंट के माध्यम से छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम विदा लेते हैं, कल एक नई क्लास के साथ फिर हाजिर होंगे। फ्रेंड्स, इसका भी कुछ उपयोगिता का भी कल एक क्लास और आएगी, तब ये कंप्लीट होगा। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताएं कि आज की क्लास आपको कैसे लगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।